मुझे 2018 का वो एग्जाम दिन अभी भी अच्छे से याद है जब स्टूडेंट्स लोग एग्जाम हॉल से निकले थे और सारे टीचर उनसे पूछ रहे थे कि कैसा एग्जाम गया, और सारे बच्चे कह रहे हैं कि सर कुछ भी नहीं बना पाया। जब क्वेश्चन देखा था तो देखा था कि Bihar board में एग्जाम के नाम पे आईआईटी, जेई और नीट का क्वेश्चन पूछा गया था। और ऐसे में कई सारे स्टूडेंट्स का सवाल है कि सर जो इस साल एग्जाम पड़ेगा क्या वो इजी आएगा या हार्ड आएगा, क्योंकि आप लोग बोर्ड का रवैया देख ही रहे हैं कि कितना स्कूल वगैरह को टाइट कर दिया है। वही सेम चीज 2018 में भी हुआ था। तो चलिए बच्चों आज के video में डिटेल एनालिसिस करके बताएंगे कि आखिर आप लोगों का एग्जाम होगा कैसा, हार्ड होगा इजी होगा। देखिए video ना बस एक आइडिया मेरा है, ऐसा नहीं है कि मैं जो हूं वो भगवान हूं और मैं अभी से भविष्यवाणी कर सकता हूं, नहीं। हाँ, प्रिडिक्ट चीजों को कर सकता हूं, आशा कर सकता हूं कि ऐसा ऐसे हो सकता है। देखिए उसके लिए आप लोगों के लिए डिटेल में लाया हूं कि किस साल कैसा कैसा एग्जाम पड़ा। इस video को ना अंतिम तक थोड़ा ध्यान से देख लीजिएगा। अच्छा एक बात और मेरे बच्चों, आप लोग जो बोलते हैं ना कि सर आप बोलते हैं कि पीडीएफ मिल जाएगा एमिंग हाई ऐप पे, तो ये ओल्ड वाला एमिंग हाई ऐप है, इस पे नहीं मिलेगा। नया वाला aiming high app play store से इंस्टॉल करेंगे उसमें मिलेगा। और हम लोग का Telegram Channel topper physics के नाम से है, डिस्क्रिप्शन वगैरह भी लिंक मिल जाएगा, video पर देख लीजिए, उसके बाद नया वाला ऐप इंस्टॉल करके टेलीग्राम पे ज्वाइन हो जाइएगा। तो चलिए मेरे स्टूडेंट्स देखिए, सबसे पहले अच्छा एक चीज और जानते हैं, video के लास्ट में जो स्टार मार्क लगाया हूं ना, ये मुझे ऐसा लगता है ना कि स्टार मार्क बड़ा Bihar board के एग्जाम में काम करता है कि किस साल कैसा एग्जाम पूछेगा। कि यहां मैंने लगाया है एक ऐसा, यहां पे किस साल कैसा क्वेश्चन आएगा, हार्ड या इजी, एक यहां लगाया है, एक यहां लगाया है। तो मैं आपको बताता हूं, देखिए समझिए, अगर मैं 2015 की बात करूं, क्योंकि आपको पता होगा कि पहले Bihar board में तो ऑब्जेक्टिव पूछा नहीं जाता था कलर करने वाला, बाद में ये नियम निकला। तो आप देखेंगे तो पहले 2015, 2016, 2017 में 28 ऑब्जेक्टिव पूछता था, उसके बाद 18, 19 में 35 ऑब्जेक्टिव में 35 बनाना था, पहले 28 में 28 बनाना था, 35 में 35 बनाना था। 2020 में 42 ऑब्जेक्टिव आया था, उसमें से कोई 35 बनाना था, ठीक है। और उसके बाद 70 आने लगा, उसमें से कोई 35 बनाना था, देख लीजिए। तो ये तो ऑब्जेक्टिव इस तरह से बदला है Bihar board में। अब बात यहां पे आती है कि सर एग्जाम का लेवल क्या था, तो ऑब्जेक्टिव देख लीजिए, यहां से दिख जाएगा, ये भी दिख जाएगा आपको, ठीक है। बात हम बात करते हैं 2018 के एग्जाम का, ठीक है। 2018 के एग्जाम में पता नहीं गवर्नमेंट को क्या सोचा कि पहले तो बच्चों बच्चे को अटेंडेंस और पता नहीं क्या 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 चीजों को लेकर के बहुत ज्यादा परेशानियां हुई। उसके बाद जब एग्जाम में क्वेश्चन आया ना भाई साहब, तो देख लो आप, ऑब्जेक्टिव हार्ड आया एकदम, 2 मार्क वाला हार्ड, 5 मार्क वाला हार्ड। और आप बिलीव करो मेरी बातों को, ये इतना हार्ड था ना कि जो आम बच्चे जो सिर्फ बोर्ड का पढ़ा, पढ़ाई सिर्फ रट के किए थे वो तो बिल्कुल नहीं बना सकते थे, समझ के किए थे वो बहुत हद तक क्वेश्चन बना सकते थे। और बाद में जब इसका कंपार्टमेंटल एग्जाम पढ़ा ना, जो बच्चे फेल होते हैं उनके लिए, तो कंपार्टमेंटल एग्जाम का क्वेश्चन और हार्ड था। और उसमें तो दिक्कत यह था ना कि उसमें हिंदी भी नहीं लिखा हुआ था। हिंदी मतलब जैसे होता ना यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट, तो उसको बोलते हैं ना यंग का द्विछेद का प्रयोग, तो उसमें लिखा था यंग्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट। सब चीज का इंग्लिश को, हिंदी को भी ना इंग्लिश में ही लिखा गया था, मतलब इंग्लिश में ही हिंदी लिखा गया था। जैसे होता है ना डिफ्रैक्शन होता है ना, जिसको विवर्तन बोलते हैं, तो हिंदी में विवर्तन नहीं लिखा हुआ था, डिफ्रैक्शन डिफ्रैक्शन ऐसे करके लिख दिया गया था।
तो 2018 में काफी हार्ड क्वेश्चन आया था, उसके बाद 19 का देख सकते हैं, और उसके बाद तो फिर इजी आना शुरू हो गया, ठीक है। अब बात करते हैं कि जो हम लोग का एग्जाम पड़ेगा उसमें इजी आएगा या हार्ड आएगा या कैसा आएगा। तो देखिए सबसे पहले बच्चों एक चीज तो है कि कोई भी बोर्ड हो, चाहे इंडिया का कोई भी बोर्ड हो, स्टेट बोर्ड हो, सीबीएसई बोर्ड हो, आईसीएसई बोर्ड हो, जो भी बोर्ड हो, तीन चार साल के बाद हर एक बोर्ड में क्वेश्चन एक हार्ड पूछने का पैटर्न अपनाया जाता है। पहली बार पंद्रह में पूछा गया तो पंद्रह के पहले हार्ड क्वेश्चन आता था, ठीक है। तो पंद्रह में पंद्रह के पहले हार्ड आता था, फिर अठारह में हार्ड आया बच्चों, अठारह के बाद इधर देखिए इजी इजी लगभग आया, थोड़ा बहुत ऊपर नीचे चेंज हुआ तो वो कोई बड़ी चीज नहीं है। उसके बाद अब 2024 एग्जाम में क्या है ना कि मुझे जैसा लग रहा है कि देखिए 2024 में जब भी बात इलेक्शंस वगैरह की आती है तो उसके कुछ समय पहले, एक आध साल पहले हार्ड क्वेश्चन आता है, फिर इजी क्वेश्चन आता है। ऐसा मेरा लग रहा है, मुझे ऐसा लग रहा है। तो मुझे ऐसा लग रहा है बच्चों कि 2024 में ना जो एग्जाम आएगा उसको आपको परेशान नहीं होना है, भले ही हर तरह से स्कूल वगैरह में कड़ाई हो चुकी है, वो तो हम लोग देख ही रहे हैं, लेकिन एग्जाम जो फाइनल होगा उसमें इजी क्वेश्चन आएगा, मुझे ऐसा लग रहा है। और एक चीज और है, एक चीज अगर आप, आप और देखेंगे तो देखिए, तो पैंतीस आप लोग को सत्तर ऑब्जेक्टिव पूछता है, उसमें से कोई पैंतीस बनाना होता है, तो आपके पास ऑप्शंस बहुत ज्यादा बढ़ रहे हैं। ऐसा भी तो आप इतना भी तो नहीं, देखिए रट के पढ़िएगा बच्चों परेशानी होंगी। जहां भी बोर्ड में जिस लेवल, क्योंकि एक चीज है, देखिए Bihar board का क्वेश्चन का लेवल सच में काफी नीचे हो गया है। आप किसी भी अच्छे टीचर जो लंबे समय से पढ़ा रहे हैं उनसे पूछिए कि 2015 के पहले का एग्जाम का लेवल था और अब जो इधर लेवल इन सालों में हुआ है वो कितना नीचे हो गया है, जो कि बहुत सारे बोर्ड्स में उस तरह का क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो ये बात स्वीकार करने वाली बात है। सिंपल सिंपल चीज पूछा जाता है कि कैपेसिटर यानी संधारित्र जो होता है वो क्या है, या कैपेसिटेंस यानी धारिता का मात्रा क्या है, ऐसे ऐसे क्वेश्चंस आते हैं, बहुत इजी इजी। और सत्तर में पैंतीस बनाने होते हैं तो वो और इजी हो गया। सब्जेक्टिव में भी वैसे ही बीस में दस बनाना होता है, छह में तीन बनाना होता है पांच नंबर वाले में। तो Bihar board का तो क्वेश्चन इजी है ही, ठीक है। लेकिन जिस लेवल से क्वेश्चन बोर्ड को पूछना चाहिए अगर उस लेवल से पूछ देगा तो एक बात मेरा ट्रस्ट करिए, जो बच्चे रट करके चाहते हैं ना कि हम ऑब्जेक्टिव सिर्फ रट ले, बिना समझे, बिना कहीं पढ़े, बिना मेहनत किए, तो इजी वाला पूछा बच्चों तब तो चलिए निकल भी जाइएगा। लेकिन थोड़ा सा भी कान ऐसे ऐंठा ना जैसे इस साल ऐंठा था, इस साल जानते हैं मात्र तीस तैंतीस परसेंट बच्चे पास हुआ था, पास कर रहा हूं, बाकी सब फेल हो गया था, तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। इसलिए मेरा आप लोगों से सलाह भी है कि आप समझ के पढ़िए, ठीक है। नए एमिंग हाई ऐप पे एक नया कोर्स भी स्टार्ट किया, आप उसे देख सकते हैं। मात्र साठ क्लास में पूरा फिजिक्स खत्म कर रहा हूं, तो आप वहां से भी पढ़ सकते हैं। इसलिए मैं जो ऑब्जेक्टिव का सीरीज लाया हूं सत्तर में सत्तर या सब्जेक्टिव का, मैं समझा समझा के पढ़ता हूं। क्वेश्चन भले करवाता हूं लेकिन खट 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 कर करवा नहीं देता हूं, बताता हूं कि देखो ऐसे हुआ, ऐसे हुआ, ऐसे हुआ। और कहीं भी आप पढ़िए ना तो उसी तरह से टीचर से पढ़िए, रट के वाला पढ़ाई करिएगा तो आप हमेशा पछताइएगा, ये बात मेरा याद रखिए। एक तो चलिए बोर्ड पास हो जाएगा तो सिर्फ आप पढ़ाई बोर्ड पास करने के लिए थोड़ी ना कर रहे हैं, आप तो नौकरी वगैरह के लिए भी कर रहे हैं ना। इसलिए बच्चों देखिए कहीं भी पढ़िएगा फी तो लगता ही है, और अगर आपको पढ़ना है तो आप एमिंग हाई ऐप से जो कोर्स है मध्य बैच, उसे एक बार जरूर चेकआउट करिएगा, काफी बढ़िया कोर्स है और बहुत सारे बच्चे पढ़ रहे हैं। इस ऐप को इंस्टॉल करके एक बार चेक जरूर करिएगा। फी भी काफी कम है, दो तीन सौ रुपया, कोई फी बहुत ज्यादा होता नहीं है साल भर के पूरे फिजिक्स का।
तो मेरा यही है बच्चों कि 2024 का एग्जाम बहुत हार्ड नहीं आएगा और हम लोग के हाथ में भी नहीं है कि इसको लेकर के परेशान होना है। अभी से आपके पास समय है, थोड़े बहुत चीजों को समझ समझ के पढ़िए, वो ही आपको फायदा करेगा। तो आशा करते हैं स्टूडेंट्स कि आपको समझ में आ गया होगा मेरी बातें। आप पीछे का हिस्ट्री देख के और इलेक्शन वगैरह जब होता है, जैसे यहाँ इलेक्शन था, ये ये इलेक्शन था, तो देखिए इलेक्शन के एक साल पहले हार्ड आया, और फिर इलेक्शंस वगैरह के अनुसार भी आप देख सकते हैं कि इजी आएगा या हार्ड आएगा, बाकी तो हम लोग के हाथ में नहीं है। बस पढ़ते रहिए मेरे स्टूडेंट, टेलीग्राम पे जुड़ जाइएगा, मन लगा के पढ़िए, दिल लगा के पढ़िए। मैं पूरा यहाँ पे लिख दिया हूँ डिटेल। और हाँ, 70 में 70 सीरीज के लिए ना प्लेलिस्ट जरूर चेक कर लीजिएगा। और यहाँ तक अगर वीडियो में आ गए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अभी से लेकर एग्जाम तक बहुत ज्यादा हेल्प करने वाला हूँ, स्टडी से लेकर के या स्ट्रैटेजी से लेकर के। मिलते हैं आप लोगों से अगले क्लास में। जय हिंद, वंदे मातरम बच्चों। दिल लगा के पढ़िए, लाइफ में खूब आगे जाइए। Thank you.